अक्टर अनुपम खेर और उनकी वाइफ किरन खेर को तो सब जानते हैं लेकिन कम ही लोग जानते हैं कि अनुपम खेर की एक दूसरी बीवी भी थी जिससे उन्होंने किरन खेर से पहले शादी की थी अनुपम खेर की first wife भी खुद एक actress है और NSD से passed out है In fact, अनुपम खेर की उनकी पहली wife से मुलाकात NSD days में ही हुई थी, दोनों classmate थे उनकी first wife का नाम है मधुमालती कपूर मधुमालती कपूर से अनुपम खेर की मुलाकात NSD में हुई, दोनों के बीच प्यार हुआ और दोनों की arranged marriage हुई, परिवार के खुशी से दोनों की शादी की गई लेकिन शादी के बाद इन दोनों की आपस में जमी नहीं यानि कि इनकी ये शादी बहुत कम दिनों तक चली जहानुपम खेर ने मधुमालती से अलग होने के बाद किरन खेर से शादी की वहीं बात करें मधुमालती कपूर की तो उन्होंने आगे चलकर रंजीत कपूर से शादी की रंजीत कपूर अक्टर अनु कपूर के भाई है रंजीत कपूर की भी मधुमालती के साथ ये दूसरी marriage थी रंजीत कपूर को अपनी पहली शादी से दो बच्चे थे और मधुमालती से शादी करने के बाद उन्हें इस शादी से एक बेटी पैदा हुई जिसका नाम रखा गया मीशा कपूर मधुमालती कपूर की अगर बात करें तो टीवी और फिल्मों दोनों प्लैटफॉर्म्स पर उन्होंने काम किया है जहाँ एक तरफ गदर जैसी फिल्म का वो हिस्सा रही है वहीं कुछ समय पहले ही वो प्रमास्त्र फिल्म में भी नजर आई थी यह अपने आप में बताता है कि मधुमालती कपूर लंबे समय से फिल्म इंडस्ट्री का हिस्सा है और वो आज तक इस इंडस्ट्री में अक्टिव है मधुमालती कपूर और रंजीत कपूर की शादी भी लंबी नहीं चली कुछ समय बाद मधुमालती कपूर रंजीत कपूर से भी अलग हो गई आगे चलकर रंजीत कपूर ने अक्ट्रिस अर्चना मिश्रा के साथ शादी की वहीं रंजीत कपूर से अलग होने के बाद मधुमालती ने कभी शादी नहीं की उनके पास उनकी बेटी मीशा कपूर है जिसके सहारे वो जी रही है